साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका Studykar के इस परिवार में। तो प्यारे साथियों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनरल साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो होंगे कोशिका के अणु से। कोशिका के अंदर जो अणु पाए जाते हैं उन पर हम प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो प्यारे साथियों, अगर आपने अभी तक हमारे Studykar के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन जरूर करें। मैं प्रभाकर सिंह 2500 से अधिक प्रश्नों की इस सीरीज को लगातार कर रहा हूं, जो आपकी परीक्षा के लिए जैसे upsc, mppsc, SSC, RRB, ibps जितने भी एग्जाम हैं उन सब के लिए यह श्रृंखला बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। तो प्यारे साथियों, यह हमारा पार्ट 16 है। अगर आपने अभी तक इसके पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो उनको हमारे चैनल के PLAYLIST में जाकर के जरूर देखें। प्यारे साथियों, एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आपने Studykar के फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो ज़रूर फॉलो करें और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन पर जाकर के आप Studykar को ज़रूर ज़रूर फॉलो करें। तो प्यारे साथियों, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की जितनी भी लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहां जाकर के आप Studykar को ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए चलते हैं, करते हैं आज का वीडियो प्रारंभ और देखते हैं कोशिका के अणु से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन कोशिका के तत्व का दीर्घ मात्रिक तत्व है? तो हमें बताना है कि कोशिका में स-, तीन प्रकार के तत्व होते हैं मात्रा के आधार पर, दीर्घ मात्रिक और लघु मात्रिक और अति सूक्ष्म मात्रिक। तो इस प्रकार से हमें बताना है कि दीर्घ मात्रिक अर्थात, अर्थात ऐसे तत्व जिनकी मात्रा कोशिका में ज़्यादा होती है, अधिक होती है। तो हमें बताना है कि निम्न में से जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से हमें बताना है कि कौन सा दीर्घ मात्रिक तत्व है। पहला ऑप्शन है कार्बन, दूसरा है हाइड्रोजन, तीसरा है ऑक्सीजन और चौथा है सभी। तो प्यारे साथियों, दीजिएगा इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में, बताइएगा कि कोशिका के तत्व का दीर्घ मात्रिक तत्व कौन सा है। जो कोशिका के अंदर जो तत्व होते हैं उसमें दीर्घ मात्रिक तत्व कौन सा है। तो प्यारे साथियों, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये तीनों तत्व ही कोशिका में अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। सबसे अधिक मात्रा में ये तीनों तत्व ही होते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो इस प्रकार जो हमारा आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सभी। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन कोशिका के तत्वों में दीर्घ मात्रिक तत्व हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में कौन कोशिका के तत्व का सूक्ष्म मात्रिक तत्व है? तत्व नहीं है, सॉरी। तो क्या निम्न में से कौन कोशिका के तत्व का सूक्ष्म मात्रिक तत्व नहीं है, यह बताना है हमें। पहला ऑप्शन है नाइट्रोजन, तीसरा है, दूसरा है कैल्शियम, तीसरा है क्लोरीन और चौथा है जिंक। तो प्यारे साथियों, दीजिएगा इसका सही जवाब। क्या होगा इसका सही जवाब? निम्न में से कौन कोशिका के तत्व का सूक्ष्म मात्रिक तत्व नहीं है, अर्थात सूक्ष्म मात्रा में पाए जाने वाला तत्व नहीं है। पहला ऑप्शन है नाइट्रोजन, दूसरा है कैल्शियम, तीसरा है क्लोरीन और चौथा है जिंक। तो ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, आंसर देना है आपको कमेंट बॉक्स में, तो दीजिएगा जल्दी से इसका आंसर और स्टडी करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, वीडियो को लाइक करना भी नहीं भूलना है। तो प्यारे साथियों, इसका जो सही जवाब होगा क्वेश्चन टू का जो वह होगा जिंक। जिंक जो है वो अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व की श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न है, दीर्घ मात्रिक तत्व कोशिका का लगभग कितने प्रतिशत भाग बनाते हैं? जो दीर्घ मात्रिक तत्व होते हैं, जो हमने पढ़े हैं कार्बन, ऑक्सीजन, वो क्या होते हैं कि वो कोशिका का लगभग कितने प्रतिशत भाग बनाते हैं? तिरानवे, चालीस, पचास या तीस प्रतिशत। तो दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा? दीर्घ मात्रिक जो तत्व होते हैं वह कोशिका का लगभग कितने प्रतिशत भाग बनाते हैं? क्या होगा इसका सही जवाब आपको बताना है। सही, सही जवाब कमेंट करके बताइएगा क्या इसका सही जवाब होगा। जो दीर्घमात्रिक तत्व हैं वह कोशिका का लगभग कितने प्रतिशत भाग बनाते हैं, इसका जवाब आपको कमेंट करके देना है। तो दीर्घमात्रिक तत्व कोशिका का लगभग कितने प्रतिशत भाग बनाते हैं? तिरानवे, चालीस, पचास या तीस। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वह होगा तिरानवे। लगभग तिरानवे प्रतिशत जो है वह कोशिका के तत्व का तिरानवे प्रतिशत भाग किसका होता है? दीर्घमात्रिक तत्वों का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन कोशिका के तत्व का अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व है? तो हमें बताना है, ये चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और पहला ऑप्शन है कोबाल्ट, दूसरा है आयरन, तीसरा है मैग्नीशियम और मैग्नीज, सॉरी मैग्नीज और चौथा है सभी। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? दीजिएगा इसका सही जवाब, कौन सा अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व है? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बताएं इसका सही जवाब क्या होगा। क्वेश्चन नंबर फोर जो है उसमें बताना है कि जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व कौन सा है, अर्थात जो कोशिका के तत्वों में सबसे कम मात्रा में पाए जाते हैं उनको बताना है कि इनमें से कौन अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा, क्वेश्चन फोर का जो सही जवाब होगा वह होगा ऑप्शन नंबर डी, अर्थात कोबाल्ट और आयरन और जो मैग्नीश मैग्नीज है यह क्या है, अति सूक्ष्म मात्रिक तत्व हैं कोशिका के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, तंतु जिन तत्वों को पौधों के उत्पादों तथा पौधे इन्हें भूमि से प्राप्त करते हैं, अर्थात जो जंतु होते हैं वो इन जिन तत्वों को पौधों से प्राप्त करते हैं तथा पौधे उन्हीं तत्वों को कहाँ से प्राप्त करते हैं, भूमि से प्राप्त करते हैं। तो पौधों द्वारा इन पदार्थों का अवशोषण क्या कहलाता है? तो जो पौधे हैं वो भूमि के द्वारा जो अवशोषण करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? खनिज पोषण, जल पोषण, जंतु पोषण या सभी। तो दीजिएगा इसका सही जवाब, कमेंट बॉक्स है आपके सामने। तो इसका चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन होगा सही, तो दीजिएगा सही जवाब। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है उसका सही जवाब आपको देना है कि जंतु जिन तत्वों को पौधे, जंतु जो हैं जिन तत्वों को पौधों के उत्पादों से प्राप्त करते हैं तथा पौधे उन्हें भूमि से प्राप्त करते हैं, तो पौधों के द्वारा इन पदार्थों का अवशोषण क्या कहलाता है? खनिज पोषण। क्या कहलाता है प्यारे साथियों? खनिज पोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और next question, question number five six जो कह रहा है मनुष्य के शरीर में कैल्शियम पाया जाता है। हमें बताना है कि मनुष्य के शरीर में कैल्शियम कहाँ पाया जाता है, अस्थियों में, दांतों में, कोशिका भित्ति में या सभी। तो सही ऑप्शन आपको देना है कमेंट बॉक्स में, दीजिएगा सही जवाब इसका। मनुष्य के शरीर में कैल्शियम कहाँ पाया जाता है, अस्थियों में, दांतों में, कोशिका भित्ति में या सभी में। तो क्वेश्चन सिक्स का सही आंसर आपको बताना है, क्या होगा इसका सही आंसर। मनुष्य के शरीर में कैल्शियम कहाँ पाया जाता है, अस्थियों में, दांतों में, कोशिका भित्ति में या सभी में। तो प्यारे साथियों दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक लाइक जरूर कर लें। तो मनुष्य के शरीर में कैल्शियम कहाँ पाया जाता है? सभी में। तो मनुष्य के शरीर में कैल्शियम अस्थियों में, बोन, और जो हमारे दांत होते हैं और जो कोशिका भित्ति होती है, यहाँ सभी जगह कैल्शियम पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सल्फर पाया जाता है। हमें बताना है कि सल्फर कहाँ पाया जाता है, एमिनो अम्लों के साथ प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में, खनिज में या सभी में। तो बताएं इसका सही जवाब क्या होगा। सल्फर पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? अमीनो अम्लों के साथ प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में, खनिज में या सभी में। तो कोशिका के अंदर जो सल्फर है वह कहाँ पाया जाता है, शरीर में जो सल्फर है वह कहाँ पाया जाता है, किस हिस्से में पाया जाता है? तो दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा, एमिनो अम्लों के साथ प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में, खनिज में या सभी में। तो प्यारे साथियों इसका राइट आंसर सभी का आ चुका है, तो इसका सही उत्तर होगा एमिनो अम्लों के साथ।
क्वेश्चन एट आपकी स्क्रीन पर है, मैग्नीशियम पाया जाता है। हमें बताना है कि मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में, गोल्गी काय में, क्लोरोफिल में या कोशिका भित्ति में। प्यारे साथियों दीजिएगा इसका सही जवाब, मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में, गोल्गी काय में, क्लोरोफिल में या कोशिका झिल्ली में। तो दीजिए इसका सही जवाब, क्या होगा इसका सही जवाब? मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है, केंद्रक में, गोल्गी काय में, क्लोरोफिल में या कोशिका झिल्ली में। प्यारे साथियों हम सभी जानते हैं कि मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है, क्लोरोफिल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर हिस्सा है। तो हमें बताना है कि नाइट्रोजन और फास्फोरस और सल्फर किसका हिस्सा है, प्रोटीन का, एंजाइम का, लिपिड्स का या कार्बोहाइड्रेट का। दीजिएगा इसका सही जवाब प्यारे मित्रों, दीजिएगा इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में और स्टडी करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना है जिससे आपको अच्छी अच्छी पीडीएफ मिलती रहेंगी। तो प्यारे साथियों इस प्रश्न का नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर किसका हिस्सा है, तो इसका जो सही जवाब होगा वह होगा प्रोटीन का। नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फर किसका हिस्सा है, प्रोटीन का। Next question, question number ten, calcium और मैग्नीशियम तंत्रिकाओं की उत्तेजनाओं को डेड डेड डैश देता है, क्या कर देता है? जो कैल्शियम होते हैं और जो मैग्नीशियम होते हैं वो तंत्रिकाओं की उत्तेजनाओं को, एक्साइटमेंट को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, घटा देते हैं, पहले बढ़ाते हैं फिर घटाते हैं या सभी। क्या होगा इसका सही जवाब दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। को, को, कैल्शियम और मैग्नीशियम तंत्रिकाओं की उत्तेजनाओं को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, घटा देते हैं, पहले बढ़ा देते हैं फिर घटा देते हैं या सभी। तो इसका सही जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में और वीडियो को करना है लाइक। कैल्शियम और मैग्नीशियम तंत्रिकाओं की उत्तेजनाओं को क्या कर देते हैं, तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा बढ़ा देते हैं। कैल्शियम और मैग्नीशियम जो हैं वो तंत्रिकाओं की उत्तेजनाओं को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11, कोशिका में भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ऑक्सीडेशन जब होता है कोशिका में, जब भोज्य पदार्थ टूटते हैं तो उस क्रिया को हम टूट करके और जब जब भोज्य पदार्थ टूट करके और हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं तो टूटने के लिए किस गैस की आवश्यकता होती है? ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन या कार्बन मोनोऑक्साइड। दीजिएगा इसका सही जवाब। ऑप्शन नंबर ए है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर बी है कार्बन, ऑप्शन नंबर सी है नाइट्रोजन और ऑप्शन नंबर डी है कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ऑक्सीकरण के लिए कौन सी गैस आवश्यक होती है बताइएगा। सही जवाब आपको कमेंट करना है।
कमेंट बॉक्स आपके हाथ में है, आपके मोबाइल पर है, तो दीजिएगा इसका सही जवाब। कोशिका में भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण के लिए कौन सी गैस आवश्यक होती है? तो जी हाँ, सबका सही जवाब आया है और इसका जो सही आंसर है वह है ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कोशिका के अंदर अमीनो अम्लों के विघटन से कौन सी गैस बनती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। कोशिका के अंदर जब एमिनो एसिड जब विघटित होते हैं तो उनके विघटन के फलस्वरूप कौन सी गैस बनती है? नाइट्रोजन, कार्बन, अमोनिया या मीथेन? तो बताएं सभी लोग, बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत परीक्षाओं में पूछा जाने वाला भी प्रश्न है कि कोशिकाओं के अंदर अमीनो अम्लों के विघटन से कौन सी गैस बनती है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन या अमोनियम, अमोनिया या मीथेन। तो दीजिएगा इसका सही जवाब। क्या होगा इसका सही जवाब? कोशिका के अंदर अमीनो अम्लों के विघटन से कौन सी गैस बनती है? तो इसका सही जवाब होगा अमोनिया। कौन सी गैस बनती है? अमोनिया। अमीनो अम्लों के विघटन से अमोनिया। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, कोशिका में भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण से कौन सी गैस बनती है? अब क्वेश्चन बदल चुका है, पहले पूछा गया था कि ऑक्सीकरण के लिए कौन सी गैस आवश्यक है, अब हमें बताना है कि ऑक्सीकरण से कौन सी गैस बनती है। जब ऑक्सीडेशन होता है, भोज्य पदार्थ छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट करके और हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, तो प्यारे मित्रों बताना है कि उस समय कौन सी गैस उत्सर्जित होती है, निकलती है, कौन सी गैस बनती है। पहली है नाइट्रोजन, दूसरा है कार्बन डाइऑक्साइड, तीसरा है अमोनिया और चौथा है मीथेन। तो बता दीजिएगा इसका सही उत्तर आपके सामने है कमेंट बॉक्स। तो कमेंट बॉक्स में करिए टाइप और टाइप करके बताइएगा कि इसका सही जवाब होगा क्या। कोशिका में भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण से कौन सी गैस बनती है? तो इसका, इसका सही जवाब होगा कार्बन डाइऑक्साइड। ऑक्सीकरण के फलस्वरूप कौन सी गैस बनती है? Carbon dioxide. Next question है आपकी स्क्रीन पर, जीवों में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत है। जो जीव हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, उनमें ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत क्या है जिससे जीवों को ऊर्जा मिलती है? उस स्रोत का हमें बताना है नाम। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन या जल। इसका सही आंसर दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा क्या होगा इसका सही जवाब। जीवों में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत है। जी हाँ, सही समझे सभी लोग। क्या होगा इसका सही जवाब? आप सभी को करना है कमेंट, बताइएगा क्या होगा इसका सही जवाब। और हाँ, एक कार्य और करना है आपको, वीडियो को लाइक जरूर करना है और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना है। और हाँ, फेसबुक पर जाकर के आपको हमारे Studykar परिवार के फेसबुक पेज को ज़रूर से ज़रूर फॉलो करना है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वह होगा कार्बोहाइड्रेट। जीवों में ऊर्जा का महत्वपूर्ण स्रोत क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात है। हमें बताना है कि जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं उनमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या है या किस अनुपात में मिले होते हैं। पहला ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर एक अनुपाते दो अनुपाते एक या दो अनुपाते एक अनुपाते तीन या चार अनुपाते तीन अनुपाते दो या पाँच अनुपाते चार अनुपाते तीन। तो प्यारे मित्रों दीजिएगा इसका सही जवाब। क्या होगा इसका सही जवाब? जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं उनमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात है वह क्या होता है, इसका सही जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। तो कमेंट बॉक्स में सभी लोग सही सही जवाब दीजिएगा। इसका सही जवाब क्या होगा? कार्बोहाइड्रेट में जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात है वह कितना होता है? एक अनुपाते दो अनुपाते एक की दो अनुपाते एक अनुपाते तीन की चार अनुपाते तीन अनुपाते दो या पाँच अनुपाते चार अनुपाते तीन। तो इसका सही जवाब आपको बताना है। क्या होगा इसका सही जवाब? प्यारे मित्रों, सभी लोग जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है? एक अनुपाते दो अनुपाते एक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन 16 कह रहा है, शरीर में रुधिर में, शरीर में रुधिर में पाचन के समय आंत में और मधुमेह रोगियों के मूत्र में किसकी मात्रा पाई जाती है? तो ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज या प्रोटीन। तो दीजिएगा इसका सही जवाब। और आज का जो हमारा टॉपिक था वह था कोशिका के अणु। तो कोशिका से संबंधित जितने भी अणु होंगे उनको हम समझेंगे इस प्रश्नावली अर्थात प्रश्नों की इस श्रृंखला से। तो शरीर में रुधिर में पाचन के समय आंत में और मधुमेह रोगियों की जो यूरिन होती है उसमें किसकी मात्रा पाई जाती है? ग्लूकोज की, फ्रक्टोज की, माल्टोज की या प्रोटीन की? बताएं सही जवाब इसका क्या होगा। सही जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। तो कमेंट बॉक्स में दीजिएगा इसका सही जवाब। शरीर में रुधिर में पाचन के समय आंत में और मधुमेह रोगियों के मूत्र में किसकी मात्रा पाई जाती है? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ग्लूकोज। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, रासायनिक रूप से प्रकीर्ण है। प्रकीर्ण का मतलब होता है जिसे हम अपनी भाषा में एंजाइम बोलते हैं। तो हमें बताना है कि रासायनिक रूप से, रासायनिक दृष्टि से वो प्रकीर्ण जो है वो क्या होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या लवण।
इसका सही जवाब आपको कमेंट करना है, क्या होगा इसका सही जवाब? रासायनिक रूप से जो प्रकीर्ण या एंजाइम होते हैं वो क्या होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या लवण। तो इसका सही जवाब आपको देना है, क्या होगा इसका सही जवाब? रासायनिक रूप से प्रकीर्ण क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, वसा होते हैं या लवण होते हैं। तो सही जवाब आपको देना है और Studykar के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप पुराने हैं तो बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना भी नहीं भूलना है, जिसका लिंक आपको कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसका जो सही जवाब होगा क्वेश्चन नंबर 17 का, वह होगा प्रोटीन। जो रासायनिक रूप से जो प्रकीर्ण होते हैं वह क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? बेस से बना होता है डीएनए, तो बताएं कौन सा क्षारक नहीं होता है? साइटोसिन, यूरेसिल, एडिनिन या ग्वानिन। तो कौन सा क्षारक जो है वो डीएनए में नहीं पाया जाता है? इसका आपको कमेंट करके बताना है। इसका जवाब जो है वो आपको करना है कमेंट, डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? साइटोसिन, यूरेसिल, एडिनिन या ग्वानिन। तो इसका सही जवाब आपको बताना है, क्या होगा इसका सही जवाब? डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? साइटोसिन, यूरेसिल, एडिनिन, ग्वानिन। तो बताएं प्यारे साथियों, मित्रों, दीजिएगा इसका सही जवाब क्या होगा? डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? हो सकता है आपको बहुत सरल प्रश्न लग रहे हों, लेकिन आगे के वीडियो में बहुत अच्छे प्रश्न आने वाले हैं। प्रश्न कोई भी हो, हमें लगाना है उसका सही जवाब समझदारी से। तो इस प्रश्न का भी सही जवाब आपको देना है। क्या होगा इसका सही जवाब बताइएगा सभी लोग। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो सही जवाब होगा वह होगा यूरेसिल। तो यूरेसिल जो है डीएनए में क्षारक नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? इधर हमें थोड़ा सा क्वेश्चन बदलना होगा। क्वेश्चन ये बदलना होगा कि जहां लिखा है डीएनए वहां कर लेते हैं हम आरएनए। अब इसका जवाब हो जाएगा अलग। तो डीएनए में कौन सा क्षारक नहीं है बताना है, साइटोसिन, यूरेसिल, थाइमिन या ग्वानिन। तो आरएनए जो हमारा अब प्रश्न क्या होगा, आरएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? साइटोसिन, यूरेसिल, थाइमिन या ग्वानिन। तो क्वेश्चन नंबर 19 का दीजिएगा सही जवाब क्या होगा? आरएनए में कौन सा क्षारक नहीं है? तो आरएनए में कौन सा क्षारक नहीं है, इसका सही जवाब आपको देना है। साइटोसिन नहीं है, यूरेसिल नहीं है, थाइमिन नहीं है या ग्वानिन नहीं है। तो सभी को आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में। लगभग सभी लोग इसका आंसर दे रहे हैं। इसका सही जवाब होगा क्या?
थाइमिन जो है वो आरएनए में नहीं पाया जाता है। प्यारे मित्रों, आज का अंतिम प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, इंसुलिन एक प्रकार का है। तो इंसुलिन जो है वह क्या है? इंसुलिन जो है वह क्या है? एक प्रकार का हार्मोन तो है, लेकिन वो आखिर है क्या? इंसुलिन क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन है, वसा है, गैस है या विटामिन है? तो दीजिएगा इसका सही जवाब होगा क्या? इंसुलिन एक प्रकार का क्या है? प्रोटीन है, वसा है, गैस है या विटामिन है? तो इसका सही जवाब आपको देना है। आज भी आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा अंत में, जिसका आपको आंसर देना होगा कमेंट बॉक्स में, और वो भी कब देना होगा? जब वीडियो हो जाए खत्म। तो प्यारे साथियों, दीजिएगा इसका सही जवाब। इंसुलिन एक प्रकार का है, क्या है? प्रोटीन है, वसा है, गैस है या विटामिन है? तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा वह होगा प्रोटीन। तो प्यारे मित्रों, आज का प्रश्न लिखना है, सुनना है आपको, इंसुलिन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो आपको इसका जवाब कहाँ देना है? कमेंट बॉक्स में। वीडियो हो जाए जब खत्म तो इसका आपको आंसर देना है। इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है या किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो इसका सही जवाब आपको बताना है कब? जब वीडियो खत्म हो जाए। तो Studykar Studykar इस यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, और टेलीग्राम चैनल को अगर ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लें, फेसबुक पेज को भी ज्वाइन करें, ट्विटर पर भी फॉलो करें, लाइक करें वीडियो को, कमेंट कर करके इस प्रश्न का सही जवाब आपको बताना है। प्यारे साथियों, लेते हैं विदा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।